आ जाओ भाई लोगों, जल्दी जल्दी चले आओ, जल्दी जल्दी चले आओ, सांप का खेल देखने के लिए जल्दी जल्दी चले आओ।
अरे अखिलेश अखिलेश वहां कहाँ बैठी हो, थोड़ा सा अलग हट जाओ, तुम तो आगे घुस के बैठ गए, तुम्हें सांप के बराबर में बैठते हुए डर नहीं लगता? अरे इन भाई साहब को खेल दिखाने दो, तुम तो घुसे पड़े हो सामने।
अरे नहीं राहुल भाई, कुछ नहीं होगा, यहाँ पे बैठने से कुछ थोड़ी हो जाएगा। पहली बात तो मैंने सुना है जो इनके पास सांप होते हैं इनके दांत टूटे हुए होते हैं, क्यों भाई साहब मैं सही कह रहा हूँ ना? नहीं ऐसा कुछ नहीं होता है। तुम्हें इस सांप के दांत दिखाऊं, सारे के सारे दांत दिखा दूंगा अभी। ये हमारे पालतू सांप होते हैं, ये किसी को कुछ नहीं करते हैं, इनके दांत टूटे हुए नहीं होते हैं। थोड़ा पीछे हट के बैठो, तुम तो घुसे जा रहे हो आगे। लेकिन भाई साहब बीन तो बजाओ, कम से कम बीन तो बजाओ, तभी तो मजा आएगा। तुम्हारे सांप तो ये फन ऊपर करके खड़े पड़े, बीन बजाओ लहरे में तभी तो आएंगे ये। बीन भी बजाऊंगा, सब कुछ बजाऊंगा, कम से कम जेब तो ढीली करो, सब लोग जेब में हाथ डाले हुए खड़े पड़े हो। कम से कम इस पेटी पे 5-5 रुपए डालो सब लोग। अरे मैं जिस गांव में भी खेल दिखाने के लिए जाता हूँ सांप का, वहां पर अच्छा खासा लोग इनाम देते हैं, लेकिन तुम लोग तो जेब ढीली कर ही नहीं रहे हो। लेकिन भाई साहब कोई ढंग का खेल दिखाओ तभी तो आप जेब ढीली करें। केजरीवाल जी बिल्कुल सही कह रहे हैं, तुमने तो सांप को सामने बैठा दिया है, बीन ऊन तो बचाओ।
मुझे लगता है लालू जी इनके पास बीन ऊन है ही नहीं, ये तो ऐसी कहीं से सांप को पकड़ना है और गांव-गांव खेल दिखाते फिर रहे हैं।
अच्छा भाई साहब, तुम्हें सांप का खेल दिखाना इतना ही आसान लग रहा है? लो इस सांप को मैं तुम्हारे हाथ में देता हूँ, पकड़ो। योगी जी इस तरीके की बातें क्यों कर रहे हो? ये भाई साहब आपके हाथ में सांप ऊप दे देंगे, फिर डर के भागते नजर आओगे। जो भी खेल दिखा रहे हैं इनका खेल देखते रहो आराम से खड़े खड़े।
किसी को मजा आए ना आए, मुझे तो ये सांप का खेल देखकर बहुत मजा आ रहा है। लो मेरी तरफ से 10 रुपए इनाम लो भाई साहब।
मनमोहन सिंह जी तुमने तो एकदम 10 रुपए का इनाम दे दिया, 10 रुपए के लायक तो इन्होंने सांप का खेल भी नहीं दिखाया। इस गांव के लोग बातें ज्यादा करते हैं और सांप का खेल बहुत कम देखते हैं। अगर तुम लोग इतनी हिम्मत वाले हो तो आओ सांप का खेल तुम दिखाओ यहाँ आके बैठ के।
अरे नहीं भाई साहब, आप खेल दिखाओ, आप ही खेल दिखाते रहो। ये मनोहर लाल खट्टर तो बेफालतू की बात करते रहते हैं, आप अच्छा खेल दिखा रहे हो, हमें तो अच्छा लग रहा है। लो मैं भी 10 का नोट देता हूँ। और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
राहुल देखो कितनी देर और लगेगी, बड़ा गर्मी लग रही है, देखो कितनी देर और लगेगी। एक तो मैं तुम्हें कितनी देर से बुला रहा हूँ फोन करके, अब तुम आए हो इतनी देर में। आज पूरा दिन हो गया बिजली नहीं आई है, ऊपर से तुम इस जनरेटर को रिपेयर करने में इतना वक्त लगा रहे हो। बताओ तो क्या कमी है इसमें, क्या दिक्कत है?
मोदी जी एक बात बताओ, आपको बताने से कोई हल हो जाएगा? अगर आपको मैं बता दूंगा आप ठीक कर लोगे इसे? अगर आप ठीक कर लेते इस जनरेटर को तो मुझे क्यों बुलाते?
अरे राहुल तुम तो भड़क रहे हो, मैं तो तुमसे पूछ ही रहा हूँ कितना वक्त और लगेगा इस जनरेटर को रिपेयर होने में। राहुल बिजली ना आने की वजह से बड़ा दिक्कत हो रही है, जनरेटर चलेगा तभी घर में बिजली आएगी।
लेकिन मोदी जी वो सब तो ठीक है, पहले ये बताओ हुआ क्या था इस जनरेटर में, पूरी बात शुरू से बताओ मुझे।
राहुल जैसी घर की बिजली गई मैं तुरंत इस जनरेटर को स्टार्ट करने के लिए दौड़ा और जनरेटर को जैसी मैंने स्टार्ट किया ये फुस से बंद हो गया। अब बताओ क्या दिक्कत हो गई? ये तो तुम्हारा काम है दिक्कत देखना, मुझसे क्यों पूछ रहे हो?
अरे लालू जी आ गए, लालू जी कैसे चले आए? मोदी जी घर की बिजली सुबह से गई हुई है, कोई पंखे उनके भी नहीं चलना है, तो मैंने सोचा मोदी जी के घर चलते हैं, उनके घर जनरेटर चलता होगा और जनरेटर की लाइट से पंखे उनके चलते होंगे, वहीं हवा में बैठूंगा। लेकिन यहाँ आके देख रहा हूँ तुम तो राहुल से जनरेटर को ठीक करा रहे हो, बताओ क्या दिक्कत हो गई? लालू जी मैं तुम्हें क्या बताऊं, 1 घंटे से यहाँ खड़ा पड़ा हूँ, जनरेटर अचानक से बंद हो गया, मैंने राहुल को रिपेयर करने के लिए बुलाया है, अब इसी से पूछो क्या दिक्कत हो गई।
मोदी जी एक बात बताओ, एक तो आप यहाँ पे खड़े क्यों पड़े हो, जाओ जाके घर में बैठो। तुम यहाँ पे खड़े होते हो वैसे मैं सही तरीके से रिपेयर नहीं कर पाता जनरेटर की।
लेकिन राहुल भैया कम से कम तुम्हें ये बताना तो पड़ेगा जनरेटर में क्या दिक्कत है, ये ठीक क्यों नहीं हो पा रहा है? अरे मोदी जी यहाँ पे खड़े हैं तो क्या हुआ, उनका जनरेटर है वो तो खड़े हो सकते हैं।
देखो मोदी जी अब समझ में आया क्या दिक्कत है इसमें।
बताओ राहुल क्या दिक्कत है, बताओ क्या दिक्कत है।
इस जनरेटर के एक एक पार्ट को खोल के अलग करना पड़ेगा, फिर ठीक करूंगा।
अरे एक एक पार्ट को खोलना पड़ेगा तो खोलो ना, मना कौन कर रहा है, कम से कम ठीक तो करो इस जनरेटर को।
लेकिन इस जनरेटर को रिपेयर करने की फीस भी ज्यादा लूंगा, समझ लेना।
कितनी लोगे, एक आध लाख रुपया ले लोगे क्या?
1 लाख नहीं लूंगा तो कम भी नहीं लूंगा, मेरा मतलब रिपेयर करने के पूरे 10,000 रुपए लूंगा। इसमें बड़ी दिक्कत है जनरेटर में।
ऐसा है राहुल, इस जनरेटर को यहीं पे छोड़ के चले जाओ, मैं किसी और मिस्त्री से ठीक करा लूंगा। मोदी जी इसका मतलब पंखों के नीचे नहीं बैठने मिलेगा। चलो कोई बात नहीं। और भाई लोगों को वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
मोदी जी जब आपने मुर्गी का ये व्यापार शुरू किया था तो आपके पास सिर्फ एक मुर्गा और एक मुर्गी ही थे। आज देखो हजारों के तादाद में आपके पास मुर्गे और मुर्गी हैं। बहुत ही बढ़िया व्यापार है आपका। मैं भी सोचता हूँ इसी व्यापार को मैं भी करने लगूं, इसीलिए मैं और अखिलेश आपसे मिलने के लिए आए थे, कुछ जानकारी लेने के लिए आए थे।
बोलो राहुल किस तरीके की जानकारी चाहते हो, बताओ क्या चाहते हो तुम मुझसे? मोदी जी पहले तो ये बताओ, ये मुर्गी जो मेरे हाथ में है ये मुर्गी कितने की बेचोगे? अखिलेश अभी मैं मुर्गी को या मुर्गे को बेच नहीं रहा हूँ, अभी तो मैं इनकी क्वांटिटी बढ़ा रहा हूँ, यानी कि ये जितनी ज्यादा हो जाएंगे उतना ही ज्यादा मुझे फायदा होगा, फिर एकदम मैं इन्हें बेचूंगा। हाँ इनके आधे अंडे जो निकलते हैं मुर्गियों के उन्हें मैं बेच देता हूँ, और उन अंडों को बेचने के बाद जो पैसा हाथ में आता है उस पैसे से इन मुर्गी के लिए दाना पानी ले आता हूँ।
अखिलेश छोड़ो, इस मुर्गी को कैसे हाथ में लिए पड़े हो? मैं जो बात पूछने के लिए आया हूँ वो बात पर नहीं पूछने दे रहे हो तुम मुझे। मोदी जी बस हमें ये बता दो, हम भी मुर्गी पालन करना चाहते हैं, मुर्गी का व्यापार करना चाहते हैं, किस तरीके से शुरुआत करें?
देखो राहुल दो ही रास्ते हैं, या तो छोटे छोटे मुर्गी के 10-15 चूजे खरीद लो, वो बड़े हो जाएंगे, उनसे फिर और ज्यादा मुर्गे और मुर्गी पैदा हो जाएंगे।
नहीं मोदी जी ये रास्ता तो बहुत लंबा है, मुर्गी के चूजे को बड़े होने में वक्त लगेगा।
तो ऐसा करो 4-5 मुर्गे और मुर्गी खरीद लो बड़े बड़े, उन्हीं से उनकी पैदावार बढ़ती रहेगी और मेरे तरह हजारों मुर्गे और मुर्गी हो जाएंगे। मोदी जी सब कुछ राहुल को ही बताते रहोगे, हमें भी कुछ बता दो, हम भी देखो मुर्गी व्यापार के बारे में कुछ पूछने के लिए आए हैं। चारों तरफ आपके इस मुर्गी पालन के चर्चे हो रहे हैं, सारे गांव के लोग जानते हैं कि आपके पास सिर्फ एक मुर्गा और एक मुर्गी ही थे, और आज के टाइम में आपके पास हजारों संख्या में मुर्गी मुर्गे हैं।
और लालू जी एक बात बताऊं आपको, अगर ये अभी इन मुर्गे और मुर्गी को बेचना चाहें तो लाखों रुपए के मुर्गी और मुर्गे बेचेंगे इनके।
मनमोहन सिंह जी आप भी बेफालतू की बात करते हो, मैं बेचूंगा ही क्यों? ये व्यापार तो मेरी पकड़ में आ गया, अब तो मैं इसका व्यापार करूंगा। लेकिन मोदी जी एक दिन तो बेचना ही पड़ेंगे, जब आपकी इस जगह से ज्यादा मुर्गे और मुर्गी हो जाएंगे।
हाँ लालू जी ये आपने बात बिल्कुल सही की, जब ज्यादा हो जाएंगे तो बेचना ही पड़ेंगे। फिलहाल ये मुर्गा और मुर्गी का व्यापार है अच्छा। और भाई लोगों को वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।
सही से राहुल, सही से पेटी में से मधुमक्खियों के शहद की ट्रे हल्के से निकालो, जैसे मैंने हाथ में पकड़ रखी है वैसी हल्के से, नहीं तो ये मधुमक्खी अगर भड़क गई तो बहुत बुरा हाल कर देंगी। सही से निकालो।
मोदी जी जब से आपने मधुमक्खियों से शहद बनाने का धंधा शुरू किया है तब से मैं आपके यहाँ पे मजदूरी कर रहा हूँ और पता नहीं ये मधुमक्खी मुझे कितनी बार ये बहुत बुरी तरीके से डंक मारती है। लेकिन मोदी जी मुझे एक बात समझ में नहीं आती, ये शहद इतना ज्यादा मीठा क्यों होता है?
राहुल ये तो मीठा होता है बस कुदरती, लेकिन देखो इस ट्रे में तो मधुमक्खियों ने शहद बनाया ही नहीं है जो मेरे हाथ में ट्रे है। ये मधुमक्खियों से शहद बनाने का व्यापार भी बिल्कुल ठंडा होता जा रहा है। पहले एक दिन में ये मधुमक्खी कम से कम 10-10 किलो शहद बना देती थी, लेकिन आजकल ये मधुमक्खी मुश्किल से 1 किलो शहद बना पाती है। मोदी जी ये मधुमक्खी फूलों से रस चूसती है और फूलों का भी तो सीजन चला गया। मैंने तो यही सुना है, आपके नजर में और कोई बात हो तो आप बताओ।
लालू जी आप भी बेतुकी बात करते हो, मेरी नजर में क्या बात होगी, फूलों से ही रस चूसती है ये मधुमक्खी।
हाँ तुम्हारी इस बात का समर्थन करता हूं मैं, आजकल फूलों का सीजन चला गया, इसीलिए ये ज्यादा शहद नहीं बना पा रही है मधुमक्खी। अखिलेश तुम कैसे चुप खड़े हो, तुम्हारी ट्रे में कितना शहद है बताओ, फिर शहद को निकालना चाहे। मोदी जी मेरी इस ट्रे में भी बिल्कुल शहद नहीं है, आज मधुमक्खियों ने शहद बनाया ही नहीं है। मोदी जी एक बात और मैं कह देता हूँ, कल से काम पे नहीं आऊंगा, मैं कितनी बार कह चुका हूँ, मुझे एक हेलमेट मंगा दो। केजरीवाल भी तो शहद का व्यापार करते हैं, उन्होंने सब मजदूरों को हेलमेट ला के दे दिए, जिससे कि मधुमक्खी उनके सर पर कहीं पे भी डंक नहीं मारती है।
मोदी जी अखिलेश बिल्कुल सही कह रहा है, एक हेलमेट तो आपको लाकर देना ही पड़ेगा। अरे एक तो ये मधुमक्खी बड़ा शरारती होती है, जगह जगह डंक मारती रहती है, और डंक मारेंगी भी क्यों नहीं, अपना लोग इनका शहद भी तो ले लेती हो, इसीलिए आप एक हेलमेट ला के दे दो हम तीनों लोगों को, फिर ये मधुमक्खी हमारे कम से कम सर पे तो डंक नहीं मारेंगी।
राहुल तुम तीनों लोग काम बहुत कम करते हो और बातें बहुत ज्यादा करते हो। अब ये देखो मेरे हाथ में भी तो मधुमक्खियों की ट्री है, मैं तो कोई हेलमेट पहना हुआ नहीं हूँ। एक तो ये मधुमक्खी वैसी शहद नहीं बना रही है ज्यादा, ऊपर से तुम्हें हेलमेट चाहिए।
और भाई लोगों वीडियो को like करो, चैनल को सब्सक्राइब करो।